हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Laptop या फिर computer me screen saver kaise laga सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको स्टार्ट पर क्लिक करना है, यहाँ पर सर्च करना है सेटिंग्स और इसे ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको पर्सनलाइजेशन पे क्लिक करना है और यहाँ आप देख पाएंगे लॉक स्क्रीन, इस पर क्लिक करें तो यहाँ नीचे की तरफ आपको Screen Saver मिल जाएगा। इसे क्लिक करके ओपन कर लें। अगर आपको Screen Saver यहाँ नहीं मिलता है तो आप यहाँ ऊपर सर्च कर लें Screen Saver और यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं। इसके बाद देखिए Screen Saver none है, तो यहाँ पर आप किसी भी टाइप का Screen Saver लगा सकते हैं, 3d text लगा सकते हैं। तो कुछ टाइम बाद जैसे आपने यहाँ पर 1 मिनट, अ, चूज़ किया है तो 1 मिनट बाद अगर आप कुछ भी बटन नहीं दबाते हैं तो अपने आप इस तरीके से टेक्स्ट आने लगेगा आपके Laptop में। और अगर आप चाहते हैं कि, अ, ब्लैंक रहे तो 1 मिनट बाद वो ब्लैंक हो जाएगा। इसी तरीके से आप यहाँ पर बबल्स लगा सकते हैं, बबल्स आने लग जाएंगे। और फ़ोटोज़ भी आप यहाँ पर लगाना चाहे तो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो उसके बाद आपको यहाँ पर अप्लाई कर देना है, उसके बाद ये सेट हो जाएगा Screen Saver. तो इस तरीके से आप Screen Saver लगा सकते हैं।